खुदी को कर बलंद इतना कि खुदा खुद तुछ से आ करके पूछे कि बता बंदे तेरी रजा क्या है जो फेलियर होता है that is completely temporary फेलियर बहुत ही temporary चीज है future में हो सकता है कि आप किसी examination में select हो जाए या फिर आप किसी बड़े position पे चले जाए other than examination ठीक है तो फेलियर तो temporary हो गए लेकिन कोई चीज permanent तब होती है जब आप उसे quit कर दें बार बार failure होने के बावजूद आप किसी चीज को continue कर रहे है that means आप successful already है जब आप किसी चीज को quit कर देते हैं तब आप failure होता है इस बात को ध्यान से ध्यान से समझना क्योंकि आप दुबारा उसे करी नहीं सकते आपने quit कर दिया है तो आज मैं आपके साथ discuss करने वाली हूँ कि UGC net examination को आप दो महिने में किस तरीके से prepare कर सकते हूँ और इसमें मैं आपकी मदद किस तरीके से कर सकती हूँ तो आपके साथ discuss करने वाली हूँ कि UGC net की क्या तयारी हो सकती है दो मैंने में पेपर one पेपर two इतना सारा चीज़े के तयारी हो सकती है जवाब है हाँ हिंदी का ऐसे वाला हाँ और इंग्लिश का ह-a-a-n हाँ बिल्कुल तयारी हो सकती है क्या करना होगा अब आपको smart तयारी करनी होगी ताइम बहुत कम है तो सबसे पहले आप ये समझो कि MCQs is very important MCQs जो होता है वो बेहद जरूरे है आप चाहे paper one का पहले page से लेकर आखरी page किताब का पढ़ ले अपना paper two के इतने सारे books पढ़ ले लेकिन आपने अगर MCQs solve नहीं करे हैं तो आपकी तयारी सही नहीं चल रही है आपको MCQs solve करना पड़ेगा और वो भी जादा MCQs कितना MCQs पेपर two के लिए आपको धाई हजार MCQs solve करने पड़ेंगे कम से कम धाई हजार MCQs ठीक है तो जब आप धाई हजार MCQs solve कर लोगे ना तो उसमें से कम से कम 80 question तो आप examination में पक्का मार के आओगे तो उससे जयारख तक पहुचने का जो case रहता है आपका luck रहता है वो बहुत उचा चले जाकता है तो इतना कम से कम MCQs आपको solve करना होगा पेपर 1 के लिए कितना MCQs कम से कम 1000 MCQs ये दोनों चीज आपको करनी पड़ेगी अब मेरा क्या है मेरा subject है sociology तो मैं आपको sociology का advice कर सकती हूँ कि आप क्या करिए मेरा code use करो sakshi.patel181 ठीक है अनेक आडमी में तुरंत आपको entry मिल जाएगी free of cost special classes मेरी होती है 3-4 एक मार्च से चालू हो जाएगी उसमें आप join करिए आराम से पढ़िए देली में 30 questions कराती हूँ examination तक आपका बहुत सारा complete हो जाएगा MCQs प्लस मैंने पहले बहुत सारी parts में cover करा करके रखा हुआ है 24-25 पार्ट उसको आप देख लेंगे आपकी दयारी बहुत अच्छी हो जाएगी answers भी आपको वहीं मिल जाएगे तो आप उसको देखो ठीक है डेली 3-4 मार्च 1 मार्च से अब बाकी subject वाले लोगों क्या करें लोगों ने पॉल साइन्स ले रखा है है ना पुरे दुनिया का हर इंसान sociology थोड़ी पढ़ता है तो पॉल साइन्स हो गया English literature हो गया Hindi हो गया फिर various subject history वगेरा आप प्लीज अन यह code यूज करोगे तो 10% का discount हो जाएगा तो यह code को मैं अब अगल में लिख दूँ की ताकि आपको इतनी सी भी दिक्कत ना हूं तीक paper 1 के लिए आपको exactly क्या करना है देखो paper 1 के लिए books है आप books पढ़ सबते हो Pearson बहुत अच्छी book है अर यहांत is also a very good book तो आप इस book को आप डाउनलोड करो मेरा जो सेम यूट्यूब चानल का नाम है उसमें जाकर के स्टोर पे जाओ और कोर्स खरीद लो अभी तुरां 24 परवरी को लॉंच हूआ है paper 1 का कोर्स ठीक है बहुत सस्ता भी है ऐसा नहीं कि बहुत महेंगा है छे महिने के लिए आपके पास होने माल एक हजार MCQs भी आप सॉल्व करेंगे उसके साथ साथ Unit 1 से लेकर Unit 10 की पूरी तयारी मैं आपको कराऊंगी Bilingual में Bilingual समझ रहे हो ना Hindi और English दोनों में होने वाले है तो इससे आपकी Solid तयारी होगी आपको और कुछ करने की ज़रत नहीं है ना MCQs सॉल्व हो गए नमबर सेकेंड एक सिलेबस को प्रिंट आउट करवा करके लख लो जैसे की Paper 2 है तो उसका 10 पेज रहेगा Paper 1 का 10 पेज रहेगा 20 पेज का कम से कम एक फाइल मेंटेन करके रखो और एक एक टॉपिक को दो महिने में डेली जैसे की एक यूनिट है उसक इससे जादा का मैं आपको एडवाईज नहीं करूगी कि आपको देना है ठीक है और ऐसा करके हर टॉपिक को कम से कम उपर उपर से Google सर्च तो करी सकते हो इतना कर लो अगर आपको पोर्स नहीं लेना है आपको वीडियो नहीं देखना है तो कम से कम इतना काम करो basic study करो इसस चल रही है आपको एक routine maintain करना पड़ेगा और मैं आपको एक चीज बता रही हूँ minimum pain is required दर्द होगा थोड़ा सा अगर किसी चीज में दर्द नहीं हो रहा है that means आप अपने comfort zone में हो आप बहुत ही आराम से चीजों को कर रहे है और उसमें सिर्फ इंसान आराम से एक ही चीज करते हैं और वो है सोता है तो आपको यहां सोना नहीं है आपको क्या करना है थोड़ा सा दर्द जहल करके सुबह जल्दी उठ जाना है रात को जल्दी सो जाना है और एक routine maintain करके पढ़ना है आखरी चीज revise करो ठीक है बहुत सारी लोग मुझसे कहते हमसे यार नहीं होता हमस कि आप चीजों को भूल जाओ नहीं तो लोगों के life में इतना हाथसा हुआ रहता है कि अकर वो हर चीज को याद करके बैठें कि मुझे किसी ने कुछ कह देया मेरा तो ब्रेक अप हो गया मेरे को तो यह हो गया वो गया इतनी सारी बात है अगर आप सब चीज को याद करके रखोगे ना तो आपका दिमाख खराब होगा और पागल होने में समय नहीं है इसलिए make sure कि बहुत अच्छा gift आपको मिला है कि आप चीजों को भूल जाते हो लेकिन आपको पढ़ाई में भूलना नहीं है बार बार अगर चीजों को पढ़ोगे और वाइस करोगे और आप आपके दिमाख में चीज़े चप जाएगी अब यह मुझे बताओ कि UPSC 2015 की टॉपर टीना डाबी है कि आप यह समझे हो कि टीना डाबी जो है यह कुछ होता है आपने याद किया है बार बर जब आपने देखा तो आपको चीज़े याद हो गया तो बस revision करो बार बर चीज इसको तो comment section में बिल्कुल बताएं मैं separate video बना दूँगी बहुत जल प्रॉमिस नहीं कर सकती कि कल बना दूँगी या परसो बना दूँगी लेकिन हाँ जल से जल बना दूँगी कि किस तरीके से चीज़ों को revise किया जाता है effectively ओके और आफरी बात जो मैं आपको बोलना चाह करते हैं कि आप planner हो लेकिन अगर आप एक अच्छे executor नहीं है तो आपकी life सही direction में नहीं चल रही है इसलिए make sure कि आप planning तो करो लेकिन planning के साथ साथ उसे execute करना आपकी जिम्मेदारी है और execution में और कोई मदद नहीं कर सकता है execution आपको खुद करना पड़ेगा थोड़ा सा द practically आपको अच्छा पी लोगा यहां पर हमें result नहीं चाहिए यहां पर हमें चाहिए discipline कितना maintain हो रहा है तीक और 60 दिन बाद तो exam ही खुद है तो आपा करके खुद आपको यह फायदा होगा तो comment section में लिख सकते हैं कि thank you so much बाकी आपके उपर है कि आप कैसे comments करते हैं लेकिन comment जरूर करिएगा मुझे उससे motivation बिलता है और like करो share करो यार जादा से जादा लोगों के साथ ताकि लोगों को फायदा हो ग्यान जितना बाटा के उतना फैलता है ना तो please please do this thing okay so thank you so much do like share and subscribe और जो भी चीज़ है मैं link डाल दूँगे description box पर जहां से जाकर कि आप लोग course को खरीच सकते हो Amazon से book buy करना है तो उसका भी मैं link description box में डाल दूँगी तब तक के लिए thank you so much and see you bye in the next video bye guys